आज हम आपको बताएंगे जो एक कर्बापनम जो की पहले वीडियो में आप देख चुके हैं उसके बारे मैंने सारी इन्फार्मेसिस बताई थी आज हम आपको बताएंगे इस वीडियो का हमारा परपस है कि अगर मेरोपनम की थेरापी दिस्कैलेशन एडवेंटेज के जाती है तो कॉस्ट अफिरेपी क्या हो सकती है अगर हम मार्केट में जो ग्रांड्स अवेलेबल हैं अगर हमें कंपरेटिव स्टडी करते हैं तो किस ब्रांड को अगर हमारे मेडिकल प्रैक्टिसनल यूज करते हैं तो पेशेंट की सेविंग क्या हो सकती है और किस प्रो जहां से जो injectables है यह मैनुफेक्चर होते हैं जैसा कि आपको पता है यह good manufacturing practice guidelines होती है तो उस पर जो खरा उतरती है manufacturing plant वहाँ पर इनका approval मिलता है विगा दी जादा injectable products तो ऐसे में quality कि अगर बात करें तो जहां भी हम manufacturing कराते हैं हम पो quality product मिलेंगे अब बात आती है कि इनकी cost of cost में इतना variation क्यों होता है और अगर यह हम patients में use करते है तो patient पर load कितना पड़ता है दूसरी चीज यहां पर मैं ध्यान आकरिश्ट कराना चाहूंगा हमारे इंडिया काते हैं कि maximum population गाउं में वस्ती है और बहुत से लोग अपर class में आप देख सकते हैं insurance facilities रहती है cost of therapy उस भी उन्हें कोई फरक नहीं पड़ता है insurance में सारे reimburse हो जाते हैं लेकिन बात करें हमारे गाउं के किसान है या फिर जो मजदूर वर्ग है या जो lower middle class population है इनको अगर treatment की तरफ रूप करना होता है और यह private hospitals की बाड़ जाता है आई हमने एक example के माधियम से देखते हैं अगर मेरोपनेम कार्पनेम अटिबाइटिक अगर वन ग्राम का इक example लेते हैं तो एक पेशेंट पे कम से कम cost of therapy किती हो सकती है और maximum cost of therapy किती ही जा सकती है उस example के माधियम से हम समझते हैं आइए देखते हैं आप य देते हैं तो आप यह देख सकते हैं कि अगर हम बात करें डी स्कालेसन बेनिफिट का तो डी स्कालेसन बेनिफिट में आपको अप्टू थी डे जब तक की sensitivity रिपोर्ट कल्चर रिपोर्ट नहीं जाती है तो थी देस तक आप empirical approach में देना होगा तो अगर आप वन ग्राम थ अगर थी डेस के लिए देते हैं तो 3 to 3 9 वायल का गंजमसन होता है और जनरल एप्रोच में अगर अप्टू 5 डेस का थिरेपी आप प्रोवाइट करते हैं वन ग्राम थ्राइस एडेस के लिए 3 to 5 15 वायल का गंजमसन होता है यहां पर थिंकेबल कुश्चिन है वाट ब्रा बात यहां पर मैं समझता हूं कि अगर हम बात करें तो मुझे लगता है अगर प्रोडक्ट इकोनॉमिकल हो उसमें क्वालिटी हो पैसें फ्रेंडली हो आइधिंग इस बेसिक्स कि यहां पर हमें प्रोड़क सेलेक्शन इस क्राइटिरिया पर होना चाहिए ना कि मार्जिन आगर प्रोड़क्ट में मार्केट में आ रहा है कहीं लेकिन अगर आप फिर तो कुछ नहीं कहा सकते कि मार्केट में क्राइब किया है एक तो high MRP जैसे कि मैंने 2500 यहने 2500 से 3200 MRP तक के जो मेरोपयनम है high MRP grade में रखा है और एक middle MRP जो की 1500 से लेकर के 2500 के बीच के MRP को middle रखा है और low MRP में यहीं 550 से लेकर 1500 तक के MRP को रखा है और lowest MRP में 449 रखा है आई यह हम देखे है कौन कोन से ब्रांड से हायर मर्पी के तो आप देख सकते हैं मेरो नेम लिट्व जैक्स चल्ड मेरी वॉक अगर हम बात करें मीडल में अपका मीरो प्रिक है मात करें लो अब अब लोवेड़् मेरो ट्रॉल मीरो विन मीरो मैक और लोगेसे अब आगे हम देखते हैं कि कैसे कि पेशेंट क्या सेव कर सकता है कि यहां पर मेरो पेने मों कॉस्टा थिरेपी का अपने टेबल बनाया हुआ है आप देख सकते हमने हायर मार्पी का जैसे हमने कहाने तो आपको जैसा पता है हम एक जनरल केस लेके चल रहे है अगर के संडे रहे हैं तो अगर हम प्छी स्वायल का यूज करते हैं तो 3 डे का cost of therapy आगा 22,500 और 32 MRP का यूज़ करते हैं तो cost will be 28,800 अब आपके आते हैं five days approach में जाते हैं तो देखिए आपका one day का cost is 7,500 इंटू 5 तो 37,500 अगर 3200 MRP का यूज़ करते हैं तो 9600 one day का इंटू 5 days 48,000 यह एक देखिए अगर हम middle MRP में बात करते हैं आप देख सकते हैं तो आप यहां देख सकते हैं 1500 पर वाइल इंटू 3 पर दे का 4500 ऐसे 3 देस का 13,000 फाइब देस का 22,500 ऐसे देखिए का 25,500 MRP का हम इंजेक्शन यूज़ करते हैं तो one day का cost therapy 7,500 थ्री डेस का 22,500 फाइब देस का 37,500 लो MRP में बात करें अगर 550 से ले करके हम 15,000 के बीच का यूज़ करते हैं 50 से 1500 का हम लेते हैं याथे 550 पर वाइल के इसाब से अगर पर दे 3 वाइल लगता है तो 1650 रूपीज थी देस का 4,950 फाइब देस का 8,250 फाइब देस का 8,250 फाइब देस का यह पॉइंट इसको ध्यान रखना है और अगर हम बात करें लोगेस्ट MRP की अगर 1500 का लेते हैं त 247 पर दे का और 3 डेस का 4041 फाइब देस का 6,735 अगर यहां पर एक चाहता हूं जो मैं सेयर करना चाहता हूं वह यह है कि साल एक ही है उसका नाम मेरोपेनम और क्रिटिकल ली इल पेशेंट्स पर हम दे रहे हैं जहां भी बैक्टिरिल इंफेक्शन से मैंने जाइटिस के के अगर हम बात करें तो अगर हम मेरोपेनम दे रहे हैं वही वन ग्राम का मेरोपेनम बनाने वाली मैनुफेक्शनिंग प्लांट्स लगबग सेम तो ऐसे में अगर हम बात करते हैं तो आप देख सकते हैं एक पेशेंट पे फाइब देस की कॉस्ट अप्टिरेपी एगर का में डिफरेंस देखते हैं तो अप्रॉक्सिमेटली 42,000 का डिफरेंस आपको यहां मिल रहा है तो आप सोचिए अगर यह तो आप सोच सकते हैं कि कॉस्ट अ थिरेटी कि कितना पड़ जाएगा और जहां भी पेशेंट होगा वहां पे सबसे बड़ा कंसर्ण क्या होगा डॉक्टर विजिट चार्च अगर वो आईसीव में तो आईसीव का चार्च और भी बहुत से चार्जें हैं अगर हम बात करते हैं कभी-कभी इसलिए भाती सम्विधान को जब देखके लगता है यहां पर समानता की बात कहीं आती है लेकिन यहीं पर देखिए कितनी धन्यवाद कहता हूं thank you very much to those companies who has come up with the low MRP and the lowest MRP specifically अभी जैसे मैंने अहाली में देखा Mylan 545 MRP पर लेके आई है thanks to Mylan coming with this MRP for the patient welfare and thanks to India Walls Pharmaceuticals who has come up with the MRP of 449 IB marrow तो यह मुझे लगता है कि अगर कहीं भी medical community में अगर patient में जहां भी मेरोपेनेम यूज करना है अगर यहां पर हम मेरोपेनेम लोवेस्ट MRP का सेलेक्ट करते हैं तो देखिए इसके क्या benefit हो सकते हैं जैसे मैं आपको यहां सेयर करूँगा सपोच कीजी कोई patient है और अगर वहां पर हमें लगता है कि उस patient को मेरोपेनेम यूज करना चाहिए लेकिन अगर मेरोपेनेम से आपको प्रॉपर response नहीं मिलता है फिर लगता है कि नहीं हमें पर कॉमबो एक प्रॉच में कोई और ड्रग करनी है सबसक्कि कोलिस्टीन एड करनी है या फिर आपको वाली मिक्सिल देना है या फिर अदर एंटिबाटिक कोई भी higher grade करनी है तो आप सोची अगर यहीं पर हम higher MRP देते हैं 48,886 पर आता है और लोवेस्ट पर 6700 आता है यह लोवेस्ट पर चाहरा है और higher पर यह आ रहा है तो आप सोची क्या हम पर हम डिसीजन ले पाएंगे कोई भी जस्टिफिकेशन होगा कि इसके साथ हम और एड करें तो पॉंस्ट अधिरेपी कितनी चली जाएगी क्यों एक इंजेक्शन के कॉंस्ट वे यहां पर डिसीजन हम लेने में थोड़ा सा फंबलेस होगा हम नहीं ले पाएंगे लेकिन कि अगर हम लोगेस्ट अमर्पी मेरोपेनम का देते हैं तो साथ में अगर कॉंबिनेशन प्रॉच में कोलिस्टीन यूज करना हो या फिर लगता है कि पेशेंट को फ्रीट करने के कुछ और भी कॉंब प्रॉच में कोई मेडिसीन यूज करनी है कि कोई और थिरैपी मोड अगर करना है तो आई तिक यहां पर लोगस्ट अमर्पी मेरोपेनम यूज करना चाहिए और नेशलर प्रैसिंग अथरेटी को भी इस चीज़ को संध्यान में लेना चाहिए जहां पर कहीं ने कहीं हमारे देश में अगर हमारा देश है तो गहते हैं कि वन ड्रग वन प्री तो मेरोपेनम जैसे ऐसे बहुत सारे इंजेक्शन हैं जिनकी हमारे पी कम से कम होनी चाहिए ताकि अगर हमारे जो मेडिकल प्रोफेशनल में हमारे जो मेडिकल प्रोफेशनल से अगर उनको डिसीजन देना है लेना है कि ट्रीटमेंट में कौन से मैडिसिन सी यूज करनी ह तो उन्ता पर पेन रुके ना ताकि अगर मेडिसिन की कॉस्ट कम से कम होगी तो उनको डिसीजन लेने में भी आसानी होगी और पेसेंट को इसका फायता मिलेगा कहीं नहीं कहीं हम पेसेंट की जान बचा पाएंगे और इस तरह से हम अपने देश की सेवा का एक कतम प्ले कर तो यह मेरोपेनम इंजेक्शन के बारे में था जहां में ने बताया कि अगर लोवेस्ट एमर्पी 449 आईवी मेरो एंडियाबल्स फर्मस्यूटिकल्स का अगर यह करते हैं तो आपको यह एक इंफॉमेसिन की थी कहां पर सेविंग हो सकती है और यहां पर पेसेंट को भी अबया होने की जरूरत है कि वो भी जाने कौन सा इंजेक्शन लग रहा है उसकी हमारी पीस क्या हो सकती है यह थारी इंफॉमेसिन दी बाकी अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी कुछ नए टॉपिस के साथ हमारा यूटीब चैनल फार्मा लीडर्सिप अगेडमी अगर आपने नहीं किया में प्लीज सब्सक्राइब किजें लाइक कीजिए पने कमेंट जरूर कीजेगा और आपके कमेंट से में पता से लेगा कि हम अपने क्वालिटी में कहां इंप्रविमेंट करना है और आपके कुछ नए इंफॉमेसिन दाप फिर मुलाकात हुए